नमस्कार सात्यों परदानमंत्री श्री नरेंदर मोदी जी के अध्यक्ष्टा में आज कैबिनेट की बैठेक भी हुई, CCA की बैठेक भी हुई और जैसा आप सबको ग्यात है, भारत की एक बहुत बड़ी उपलब्धी, चंदर्यान मिशन्त्री की सफलता के, जहां देश और दुनिया भर में, भारत का स्पेस सेक्टर में एक बड़ा नाम के कह सकते हैं कि नए भारत की नई पहचान, नई उडान, नए भारत की नई चलांग, इस स्पेस सेक्टर में एक बहुत बड़ी उपलब्धी है, और स्पेस सेक्टर में इस उपलब्धी पर समस्त कैबिनेट मंत्रियों ने भी अपनी खुशी प्रकट की, और एक कैबिनेट नोट, जो कैबिनेट परस्ताव उसमें पास हुआ है, म पूरा देश चंद्रमा पर मिशन चंद्रयान 3 की सफलता का जशन मना रहा है कि अंडरे कैबिनेट भी इस खुशी में शामिल है कैबिनेट हमारे विज्यानिकों की इस एतिहासिक उपलब्दी की स्राहना करती है ये सिर्फ हमारी स्पेस इजन्सी की ही सफलता नहीं है बलकि भारत की प्रगर्ती और ग्लोबल स्टेज पर हमारी ताकत का प्रतीक है कैबिनेट इस बात का स्वागत करती है कि अब 23 अगस्ट को नाशनल स्पेस डे के तौर पर मनाया जाएगा कैबिनेट इस रो के इस प्रयासों के लिए बहुत बहुत बधाई देती है हमारे विज्यानिकों के निरंतर प्रयासों की वज़ा से भारत चंदर्मा के दक्षणी धुरुफ के स्मीब उतरने वाले दुनिया का पहला देश बन गया है चंदर्मा पर उतरना और वो भी पूर्व निर्धारित पैरामीटर्स पर पूरी तरह खरा उतरते हुए अपने आप में एक बड़ी उपलब्दी है तमाम चुनोतियों को पार करते हुए चंदर्मा के दक्षणी धुरुफ के स्मीब उतरना इस भावना का प्रतीक है कि कैसे हमारे विज्ञानिक ग्यान की खोज के लिए हर सीमा के पार कर जाने के लिए तयार रहते हैं प्रग्यान रूवर के द्वारा हमें जो जानकारियों का खजाना मिल रहा है उसे हमारे ज्ञान में वृध्धी होगी नई खोज का मार्ग बनेगा और चंदर्मा के रहस्मे को समझने और उसे भी पार जाने में मदद मिलेगी क्याबिनेट का एमानना है कि तेजी से बदलते तकनीक और इनोवेशन के दौर में हमारे विक्यानिक, नौलेज, डेडिकेशन और एक्सपर्टीज की मिसाल है उनकी एनलिटिकल क्षमता नई खोजों के प्रति उनका कमिटमेंट देश को साइंस के क्षेतर में लगातार आगे ले जा रहा है सबसे बहतर करने की भावना, निरंतर नई खोज में लगे रहना, चुनौतियों से लड़ने की जिवटता से दुनिया भर में उनका सम्मान बड़ा है उनकी सफलता ने दूसरों को भी बड़ा सोचने और उसे सकार करने के लिए प्रेरित किया है भारत के अंधरेक्ष प्रोग्राम में महिला विज्यानिकों की भूमिका है, कि भी बहुत महत्वण भूमिका है काबिनेट को गर्व है कि चंद्रयान 3 की सफलता में हमारी महिला विज्यानिकों का बहुत बड़ा योगदान रहा है ये सफलता आने वाले वर्षों में भी हमारी महिला विज्यानिकों को प्रेरित करती रहेगी कैबिनेट परधान मंतरी मोदी जी को इंडियन स्पेस प्रोग्राम के प्रती उनके विजन और उनकी लीडर्शिप के लिए बधाई देती है उनके नेतरतब में इंडियन स्पेस प्रोग्राम पूरी मानवता के कल्यान का संकल्प लेकर आगे बढ़ रहा है परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के अटूट भरोसे ने हर बार हमारे विज्यानिकों को सर्वश्रेश्ट परदर्शन करने के लिए प्रेरित किया है पिछले 22 वर्षों के दौरान पहले गुजरात के मुख्य मंतरी और फिर परधान मंतरी के तौर पर उनका सभी मून मिशन से भावनात्मक लगाव रहा है पूर परधान मंतरी श्री आटल विहारी वाजपई जी ने जब चंदर मिशन की घोशना की थी तब वो गुजरात के मुख्य मंतरी थी 2008 में जब चंदरियान का चंदरियान वान का सफल रक्षेपन हुआ तो उन्होंने इस रो जाकर वहां के विग्यानिकों को बढ़ाई दी 2019 में जब चंदरियान दो की मिशन अपने लक्षियों तक नहीं पहुंच पाए तो परधान मंतरी जी की और से विग्यानिकों को दिये गए भावनात्मक संबल ने हमारे विग्यानिकों के हौंसले को और मजबूत किया परधान मंतरी मोदी जी की प्रेणा ने हमारे विग्यानिकों को चंदरियान मिशन के लिए नई उरजा दी परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने हमेशा साइंस और इनोवेशन को प्राथमिक्ता दी है पिछले नौ वर्षों में देश में निरंतर ऐसे निरने लिये गए हैं नीतियां बनाई गई हैं जिन्होंने भारत में इनोवेशन और रिसर्च को असान बनाया है परधान मंतरी जी ने सुनिश्चित किया है कि स्पेस सेक्टर में हमारे स्टार्ट अप्स और प्राइवेट कंपनियों को नए अफसर मिल सकें परधान मंतरी जी के मार्ग दर्शन में जून दो हजार बीस में डिपार्टमेंट और स्पेस के तहट एक अटॉनमस बाडी के रूप में आई एन स्पेस की स्थापना की गई थी इसका उदेश्य इंडस्ट्री अकैडमिया और स्टार्ट अप्स का एक ऐसा एको सिस्टम त्यार करना था जिससे भारत ग्लोबल स्पेस एकॉनमी में अपनी हिस्सेदारी और बढ़ा सके है आई एन स्पेस अंतरिक्ष के क्षेतर म भारत को एक नई उंचाईयों पर पहंचाने का मात्यम बन चुका है बैंगलारू के इसरो सेंटर पर वेग्यानिकों से बात करते हुए नाशनल हैकाथॉन का जो विचार मान्य परधानमंत्री जी ने रखा है उसे सभी वाओं के लिए नई संभावनाओं के द्वार खुल चंद्रियान थ्रीप जहां उत्रा रखने का स्वागत भी करती है ये नाम हमारे कौरवशाली इतिहास और आधुनिकता की भावना दोनों के अनुरूप है ये सिर्फ दो नाम ही नहीं बलकि हमारे हजारों वर्ष पुरानी विरासत और आज के विज्यानिक आकांग्शाओ वाले भारत को एक सूतर में पिरोती है चंद्रियान तीन की सफलता परधान मंतरी श्री नरेंदर मोधी जी के विजन जै विज्यान जै अनसंधान की भी सफलता है इस सफलता से हमारे स्टार्ट अप्स और MSME के लिए स्पेस सेक्टर के नए रास्ते खुलने जा रहे हैं इ आने वाले वक्त में स्पेस सेक्टर नई इनोवेशन का और लाखो इवाओं के लिए रोजगार के अफसर उपलफ्त करवाने का माध्यम बनेगा परधान मंतरी मोधी जी ने एक बार फिर वासुदेव कुटमकम की भावना को सित किया है चंद्रियान तीन की सफलता के विज्यान का मार्क प्रशस्त करेगा कैबिनेट का विश्वास है कि स्पेस सेक्टर में भारत की सफलता सिरफ एक विज्यानिक उपलब्धी से कहीं अधिक है इसमें हमारी उन्नत सोच आत्मने भरता और ग्लोबल लिडर्शिप के विजन का प्रतीबिम्ब है ये उबरते ह हुए नए भारत न्यू इंडिया का भी प्रतीख है हम भारत के नागरिकों का आवान करते हैं कि वे इस अफसर का भरपूर लाब उठाएं ताकि आने वाले वक्त में सैटलाइट कम्मिनिकेशन्स मौसम विज्यान से लेकर क्रिशी और डिजास्टर मैनेजमेंट तक के प्यार कर सके हैं हमें ये सुनिश्चित करना चाहिए कि हमारे इनोवेशन का जमीन पर सीधा प्रभाव हो वो हमारे इंफ्राजक्चर को मजबूत बनाए हमारी डिजिटल एकॉनमी को शिशक्त करें और विविंच सेक्टर को क्रिटिकल डेटा मौहिया करवाएं साइंस ट प्रेरित करें चंद्रयान तीन की सफलता ने अंत्रिक्ष के क्षेतर में यवाओं की रूची को बढ़ाने का हम एक बहुत बड़ा अवसर दे दिया है यवापीडी में स्पेस और साइंस के क्षेतर में अकर्शन बढ़ने से हमारे देश की उन्नती के नए मौके बनेंगे कैबिनेट चंद्रयान मिशन से जुड़े हुए हर व्यक्ति के योगदान की सराहना करती है चंद्रयान तीन की सफलता इस बात का प्रमान है कि भारत अपने सामर्थ अपने जज़बे और समर्पन के बल पर कुछ भी हासिल कर सकता है कैबिनेट को विश्वास है कि चंद्रयान की सफलता के बाद जोश और गर्व से भरे हुए हमारे देश के लोग मिलकर दोहजार संतालिस तक बारित को विक्सत भारत बनाने के संकल्प को जरूर साकार करेंगे कोई सबाल पूछना है आप मेंसे किसी ना और भी जान की देने हैं एक अठे लेने क्वेश्चन्स ठीक एक ओनम ओनम और रक्षा बंदन का त्योहार देश पर जहां एक और खुशियों को सब और लाता है हर परिवार में इसको धुमधाम से मनाया जाता है वहें पर रक्षा बंदन के अफसर पर कि पूर्व संध्या पर मैं जुरू कहना चाहता हूं कि परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी नहीं 2014 से जब से देश के परधान मंतरी बने एक के बाद दूसरा निर्णे महिला उत्थान के लिए महिला विकास के लिए उनके सारे निर्णे रहे और महिला नित्रतव विकास की बाद दुनिया भर में परधान मंतरी मोदी जी ने देश के अंदर भी और विश्पटल पर भी रखी अगर आप निर्णों की गहराई में जाएंगे तो सबसे बड़ी समस्या होती थी खुले में शौच करना धुएं से जो लकड़ी जलाना कोईला जलाना धुएं से अपना शरीर खराब करना तो पहले जहाँ एक और शोचाले बनाए फिर सोई गैस के सिलेंडर परधान मंतरी उज्वला योजना में लगबग 9.60 लाग बहनों को दिये फिर पानी लाने के लिए बहनों का बहुत लंबा समय दिन का चले जाता था कई किलोमेटर जाना पड़ता था कई घेंटों कई जगा इंतजार करना पड़ता था फिर स्वास्ते की दृष्टी से आईश्मान भारत लाए ताकि उनको उसका लाब मिल सकें अगर आप एक महिला के जीवन में देखें जो चुनौतियां थी बहुत सारे कश्ट थे समस्याइन थी उनके समाधान के लिए 2014 से लेके 2023 तक परधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने बहुत सारे कदम उठाए उजवला सिलेंडर 36 उर्पे भारत सरकार खर्च करती है और लगबग 9 करोड़ 60 लाग बहनों को बगयर कोई पैसा लिए उजवला सिलेंडर भी दिया और उनको कुकिंग गैस का एक सुविधा भी दी धूए से मुक्ती भी दी स्वास्थ कलाब भी दिया 12 करोड़ शौचाले बनाकर खुले में शौच करने से मुक्ती दी और इजजत घर हमारी बहनों ने उसको नाम दिया पानी की समस्या से दूर करने के लिए अब तक 13 करोड़ घरों में नल से जलकी सुविधा दी जा चुकी है बहनों का समय उस पे भी बचा चार करोड़ बहनों को अब तक परिवारों को पक्के मकान बना कर दिये और लखपती दीदी चार करोड़ से जादा बहनों को बनाने का कारे हुआ जब कोविड का समय आया तब भी 80 करोड़ लोगों को जहां पर अनाज 20 साल तक बिलकुल मुफ्त में दिया जुरूरत मंदों को वहीं पर 25 करोड़ बहनों को 31,000 करोड़ पे से जादा उनके खाते में सीधा मदद के रूप में निरेंदर मोधी जी की सरकार ने दिया LPG के सिलेंडर का रीफिल कोविड के साइम पे उस समय मुफ्त में दिया और आज जब ओनम और रक्षा बंदन का त्योहार है तो मुझे कहते हुए परसंता है कि एक बार देश की लाखों बहनों के लिए फिर परधान मंदरी मोधी जी ने बड़ा तोफा दिया है कि 75 लाख बहनों के लिए उजबला गैस योजना के अंतरगत उनको गैस कोनेक्शन मिलेंगे उनको एक रुप्या भी नहीं देना पड़ेगा गैस कोनेक्शन भी मुफ्त मिलेंगे पहला सिलेंडर भी पाइप भी चुला भी यह देखे बहुत बड़ी एक सुविधा मिलती है और मुझे पूर्ण विश्वास है इससे उनको लाप मिलेगा दूसरी और अगर आप देखे हमारी 60% निर्भरता इंपोर्ट पर रहती है गैस की जब दुनिया भर में दाम बड़े अगर मैं सौधी सीपी की बात करूं अ उस समय भी दुनिया भर में 303% की विर्द्धी वी लेकिन हमने देश में किवल 63% की विर्द्धी की लेकिन आज ओनम और रक्षा बंदन के इस पावन अफसर पर पर परधान मंतरी मोधी जीन निर्णे लिया है कि 200 रप्या गया सिलेंडर के दाम कम किये जाएंगे सभी 2014 में आई थे मोधी जी के नितत्त में सरकार बनी तब देश में मातर साड़े चौदा करोड लोगों के पास रजोई गयास का सिलेंडर था डुमेस्टिक एलपी जी आज वो बढ़कर 33 करोड हुए हैं जिन मेंसे 9 करोड 60 लाक उजवला गयास सिलेंडर जो हमने मुफ्त में गयास कुनेक्शन दिये थे और उजवला गयास योजना वालों को 200 रुप्या सबसिडी पहले ही मिलती है तो सभी उप्भोकताओं को जो डुमेस्टिक गयास सिलेंडर यूज करते हैं उसका दाम 200 रुपे कम कर दिया गया है रक्षा बंदन पर देश भर की बेहनों के उनको भी या कईयों के नए राशनकार्ट बंदें के नए परिवार बेटे की शादी होगी तो नए परिवार बनता है तो उनके लिए भी ऐसी सुविधा उपलब्द होगी यह 75 लाग कनेक्शन मिलने के बाद लगबग 10 करोड 35 लाग उजवला गैस योजना के लाबार्थी हो जाएंगे परदान मंतरी उजवला योजना के लाबार्थी 10 करोड 35 लाग तब हो जाएंगे आप में से किसी का कोई सबाल है सब्सीडी सब के लिए है और उजवला कस्टमर्स के लिए पहले से 200 रुपए की सब्सीडी है तो इफेक्टिवली उजवला कस्टमर्स के लिए 400 रुपए की सब्सीडी हुई और बाकी कस्टमर्स के लिए 200 रुपए की सब्सीडी हुई जितने उप्भोक्ता गैस के हैं LPG जो यूज करते हैं Domestic Slender इनके जो घरों में यूज होती है उन सभी उप्भोक्ताओं के लिए दाम 200 रुपे कम कर दिये गए हैं उज्वला गैस के जो लाभारती है उज्वला यूजना के उनको भी 200 रुपे ये जो कम हुए उसका भी लाब मिलेगा और जो 200 रुपे सबस्टेड़ी उनको मिलती रहती थी वो एस इडिस कॉंटिनु रहेगी तो उनको 400 रुपे का लाब मिलेगा को कि संटोश अबस सब्सेड़ी के तौर पर होगा ओल मार्केटिंग कंपनियों को अपनी तरब से कुछ वहन नहीं करना होगा दूसरा अगर सबसीटी है तो सरकार के खजाने पर अत्रिक्त खर्च कितना आएगा इससे देखिए पहले भी जब आपने लग्श्मीं जी पीछे भी अगर देखिए एपरिल दोहजार बीस से एपरिल दोहजार बाईस तक अगर दुनिया भर में तीन गुना दाम हो गए थे तब भी हमने यहां पर प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश की बहनों पर उस तरह से महंगाई का बोज नहीं पढ़ने दिया रिसोई गै प्रधानमंत्र यह थे अपनी और से मदद की थी और इसमें भी में तना ही कहना चाहता हूं कि ग्याइश सेलेंडर सस्ता हुआ फिर एक बार राखी पर बेहनों को मोदी सरकार का उपहर चोपड़ा बदेनी सरकार को होती आपको पता है लक्षमन जी चोपड़ा तो जितने यूस होंगे उसके कैलकूलेशन के साथ सब्सक्राइब तो इसमें तो इक्षार क्रोड से जादा शायद दो वर्षों में देना पड़ा था कि समंदे विभाग आपको डिटेल जानकर दे पाएगा लेकिन उसमें दाम बहुत जादा दुनिया भर में बढ़ गये थे यहां पर राहत देने के लिए यह मोधी सरकार ने निने लिया है कि राखी के त्योहर पर और ओनम के परपर देश की करोडों बहनों को एक तोफे के रूप में यह दिया गया है ताकि सभी बहनों के चेहरे पर एक मुस्कराहट भी आए और उनके परिवारों को मदद भी मि कि तोसर पया देश के तेतीस करोड भूगता ओंगे जो LPG, Domestic Glass Cylinder, यूजर राखी जुटू प्राइज परिए प्रपीज प्रपाइश के थे लप करोडों बहनों के तेतीस करोड यू भोगता हूं के जो LPG, Domestic Glass Cylinder, यूजर यूजर राट यूजर यूजर श्रूजर य यह पस्त कर दे कम आवेगान कर आटार सब्हार, अजूरी अजूरी कर दे अढ़ी कर आट आटार सुनिया जाटारी कि जूरी पोस्तीर्ट अट रहें अब हैंना गुंटी अवे धिष्यार इसुप टेच्छ मेन अब शूरूरी अप्रश्यूट टेग इस्टीर अंट्रे। ब्रव किलिकार थो दुट के विव एक टॉट काथ तक्रॉद मुझाना था आखिवाए पूप लुट काथि देखिन आखित है दें। आज से ही आज से ही आज जो बुकिंग करा है तो वो 200 सस्ता मिलेगा का लिए घर में स्लेंडर अभी पूचाओ अगर वित्य वर्ष 2023 का देखो को तो लगवक 7,680 कोड़ पाइस का परभाब पड़ेगा चर्मा बंट 680 7,680 कोड़ में बीद फाइनेंशल इंप्लिकेशन फार फार फड़ेचिल एंट फ़ार अपसे मेरा सवाल है अपसे यह जो आपने आज जो राहत दिये ए यह एल्पीज सिलिंडर पे लेकिन इसके साहती साह जहां पर एलेक्षिन हो रहें दन्यावाद करना है सर दन्यवाद तो ही उसकी साथी जहां जा चुना हो रहे हैं जिसे मद्यपदेश राजस्ताने वह पे पान-पान सो में सिलिंडर देने की घोश्टना कर रही है पोजिशन पार्टियां तो क्या उससे भी जोड़के इस निर्णे को देखा जाए या आगे कुछ इसमें उस र पहनों के लिए 33 क्रोड ऐसे उभोकताओं के लिए 200 और प्रती सिलिंडर दाम कम करने का एक बहुत बड़ा निर्णे निरेंदर मोती जी की सरकार्ने की सर प्रशान्त हूं एंडी टीवी से सर एक चीज़ केवल साफ करना चाहता हूं करना की सिलिंडर के दाम कम हुए है या दाम पूरा देना होगा जैसे पहले होता था सब्सीडी बैंक में आगे 262 और जस्ट टेक सर हमें सकार्न नूश पेपर से बोर रहा हूं यह जो सब्सीडी दी है सिर्फ एक सिलेंडर के लिए है कि आगे भी चालू रहेगी एक दाम ही कम किया है आगे रवेंदर माइक सर यह तो गैस सिलेंडर की बात हुई है सभी को रहात मिली बड़ी बड़ा फैसला जो पी एंग जी वाले हैं जो पाइपलाइन गैस वाले इसमें अधिकतर लोग है आप भी है उनको कितना फायदा होगा कब होगा सर किस को लाप होगा पाइप के लिए पाइप के लिए आपकी जिन्ता जाता है पॉल में फ्यवादा जाता है पाइप मेंगा पॉल में वा थाप आन führen होगा के लिए पाइप भी ओ जयाद़ आप आप Up to the on the fourth floor, cafeteria